Hello dear students, it's Kiran, your teacher. Today we are going to know about manufacturing industries part 3 geography class 10. Yes जी, इससे पहले मैंने इस चैप्टर के पार्ट टू तक वीडियोस दे दिए हैं। अगर आपने चेक नहीं किया है तो आप उसे चेक कर लेना। मैं उन वीडियोस के लिंक दे दूंगी इसके डिस्क्रिप्शन में। सो डियर लेट्स स्टार्ट. आप देख रहे हो क्वेश्चन नंबर 14 ऑनवर्ड मैंने इसमें स्टार्ट किया है, दैट मीन 13 तक मैंने क्वेश्चंस दे दिए हैं। इस वीडियो में मैं 14 टू 22 तक दे रही हूँ क्वेश्चंस, जिसमें आ, कुछ क्वेश्चंस लॉन्ग हैं और कुछ शॉर्ट हैं। सो, आप देखना शुरू करो। उन्हीं क्वेश्चंस को मैंने डाला है जो किसी न किसी टर्म में आए हुए हैं और मुझे लगता है देना ज़रूरी है। वैसे ये बताना ज़रूरी है कि आप डेफिनेटली चैप्टर्स को रीड करो और वहाँ से चीज़ों को समझ जाओगे आप इजीली, और उनको ही मैंने क्वेश्चन के फॉर्मेट में डाला है। क्वेश्चन फॉर्मेट में डालने में ये ध्यान ज़रूर रखा है कि ऐसा तो नहीं चाहती कि मैं एक ही चैप्टर के 70 और 80 क्वेश्चंस दे दूँ, तो मैंने उसे शॉर्ट लिस्ट किया है उसी बिहाफ पे जो कि आपके किसी न किसी टर्म्स में या एग्जाम्स में आए हुए थे। और बीइंग टीचर मुझे ऐसा लगता है कि आपको पता होना ही चाहिए, और जो मैं देखती हूँ कि कुछ कन्फ्यूज़न होते हैं उन चीज़ों को मैंने इसमें डाला है। सो, ये है आपका पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, question number 14। Name the electronic capital of India, that is Bengaluru. Yes, Bengaluru जो है वो IT hub भी कंसीडर किया जाता है। IT के तौर पर हम इसे जानते हैं, that mean IT hub. Next question, question number 15, that is which public sector plant in India is located near a port. ध्यान रखना पब्लिक सेक्टर, ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि कौन से सेक्टर की वो इंडस्ट्री है। इससे पहले वाले वीडियो में मैं डिफरेंट सेक्टर्स को एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। सो, यहाँ पर मैंने डाला है answer Visakhapatnam steel plant is located near a port. So ये जो है स्टील प्लांट, आप टाटा स्टील का प्लांट डाल सकते हो क्या इसमें? नहीं डाल सकते, क्योंकि टाटा आयरन स्टील प्लांट जो है वो पब्लिक सेक्टर का प्लांट नहीं है, वो प्राइवेट सेक्टर का प्लांट है। सो, आप ये ध्यान रखोगे जब आप एग्जाम्पल्स पढ़ रहे हो ना, तो वो ये समझ के मत पढ़ना कि वो सिर्फ उसी आंसर के लिए आपको दिया गया है, ये भी समझना कि वो किसी और आंसर के लिए, दैट मीन उसे अलग से भी पूछा जा सकता है और वो अलग से कुछ इस तरीके से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the major centres of automobile industry. यहाँ पर मुझसे टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, मैंने ऑफ छोड़ दिया है, सो आप राइट डाउन कर लेना। Answer, Pune is the leading centre for the automotive sector in India as well as one of the top automotive centres globally. ये जो है ऑटोमोटिव सेंटर्स जो है ग्लोबली भी कंसीडर किया जाता है, या फिर इसे कुछ ऐसे बता दूं कि जितनी भी बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके जो मेन ऑफिस है वो पुणे में ही हैं। यहाँ पर कुछ इंडस्ट्री के नाम मैंने डाले हैं ब्रैकेट में, आप देख रहे हो, General Motors, Volkswagen and Mahindra and Mahindra.
इसके अलावा भी इंडिया में कई ऐसे सेंटर्स हैं जो हैं यहाँ Mumbai, Chennai, Jamshedpur, Jabalpur, Kolkata are the chief centres of producing automobiles. Next question, question number 17, that is Oil India Limited industry belong to which type of industry? आप ध्यान देना, ये एग्जाम्पल में मैंने दिया है आपको इससे पहले सेक्टर्स के, लेकिन यहाँ पर मैं उसे एक अलग से क्वेश्चन में दे रही हूँ। इनफैक्ट मैं क्या दे रही हूँ, ये आए हैं किसी न किसी एग्जाम में तो फिर मैंने वहाँ से लेकर डाला है, क्योंकि आप इसमें कंफ्यूज ना होना, वन मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं। सो ऑयल इंडिया इंडस्ट्री किस इंडस्ट्री को बिलोंग कर रहा है, तो यहाँ पर वो कौन से या फिर कौन से सेक्टर को बिलोंग कर रहा है, तो आप उसे ले सकते हो। और वैसे यहाँ इसका एक आंसर ये भी हो सकता है कि ऑयल इंडिया जो है वो लार्ज सेक्टर की इंडस्ट्री है, जैसे मैंने आपको पढ़ाया है ना on the basis of capital investment, तो इसे लार्ज स्केल का भी हम इंडस्ट्री के तौर पे मान सकते हैं। तो ये आपको ध्यान देने वाली बात है कि वो किस तरीके से पूछा जा रहा है। वैसे अगर मैं यहाँ चेक करूँगी तो आप इसकी जगह लार्ज स्केल भी दोगे तो मैं इसमें मार्क्स दूंगी, लेकिन हाँ ये ब्रॉडली जॉइंट सेक्टर की इंडस्ट्री कंसीडर की जाती है, अ, क्योंकि जॉइंट सेक्टर का मतलब क्या हुआ कि इसमें public as well as private दोनों का हस्तक्षेप है, that mean दोनों के शेयर्स हैं, तो ये उस सेंस में यहाँ पर मैं बता रही हूँ। Next, which industry due to its seasonal nature is ideally suited for cooperative sector? कौन सी वो इंडस्ट्री है जो उसका सीजन नेचर है, सीजनल नेचर होने की वजह से इसमें कोऑपरेटिव सेक्टर को वो सूट करती है। That mean cooperation से चलने वाली इंडस्ट्री, उसका नेचर सीजनल होता है, तो वो कौन सा है। वैसे तो कोऑपरेटिव सेक्टर में बहुत सी इंडस्ट्री मैंने आपको बताई हैं, जैसे कि डेयरी की इंडस्ट्री हो सकती है या फिर जूट की इंडस्ट्री भी होती है, लेकिन यहाँ पर स्पेशली जो है कोऑपरेटिव सेक्टर तो मैंने बताया यहाँ, that mean इस क्वेश्चन में ये तो पूछा जा रहा है कि कौन सा वो सेक्टर है, साथ साथ ये भी पूछा जा रहा है कि वो इंडस्ट्री बताइए जो जिसका नेचर कैसा है, सीजनल है, that mean किसी खास सीजन में वो यूज़फुल होता है या ज़्यादा होता है, तो उसके बारे में। तो यहाँ पर ऑब्वियसली इंडस्ट्री मैंने डाल दिया है, that is sugar industry. Next question, that is what steps are taken by NTPC plants to protect environment, to preserve environment, to conserve environment, कुछ भी हो सकता है। या फिर इसी क्वेश्चन को अलग तरीके से दिया गया, ये क्वेश्चन भी 2000 जो फर्स्ट नंबर भी मैंने डाला है, ये भी जो है 2011 का, यहाँ पर मैं लिखना भूल गई हूँ ये, आ, लेकिन आप इसे ध्यान रखना कि this is 2011 का है ये, ये क्वेश्चन। और आ, एक तरीके से सॉरी डियर, ये थोड़ी सी यस, जैसे कि मैंने आपको बोला कि ये 2011 का है, मैं यहाँ पर लिखना भूल गई जब बना रही थी तो मुझसे ये छूट गया, लेकिन उसी क्वेश्चन को आप देखो 2013 में बस थोड़ा सा उसे अलग कर दिया गया है, बट वही है। आप फिर से देखो, explain the proactive approach adopted by the NTPC, और ब्रैकेट में मैंने यहाँ ना ये डाल दिया है क्योंकि NTPC that mean National Thermal Power Corporation जो है वो प्लांट जिसके बारे में हम बात करें for preserve natural environment and resources, यानी कि वो कौन से एक्टिव अप्रोच जो है अपनाए जा रहे हैं एनटीपीसी के द्वारा, क्योंकि ऑब्वियसली बहुत सारे वेस्ट जनरेट होते हैं और एनटीपीसी प्लांट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप जानते हो कि इंडस्ट्री को बंद नहीं किया जा सकता क्योंकि इंडस्ट्रीज़ जो है डेवलपमेंट की तरफ इशारा करती हैं। तो यही हम कर सकते हैं कि भाई वो इंडस्ट्रीज़ जो हमारे पास है उससे कम से कम ऐसे डिस्ट्रक्टिव चीज़ बाहर आए या फिर आते भी हैं तो फिर वो इन्वायरमेंट को लॉस करने वाले, प्रभाव डालने वाले चीज़ आते भी हैं, तो कैसे उसे रिड्यूस किया जा सकता है। ये बिल्कुल भी उपाय नहीं है कि भाई इंडस्ट्री को बंद कर दिया जाए, नहीं कर सकते क्योंकि फिर डेवलपमेंट रुक जाएगा। सो, देखना शुरू करें कौन-कौन से स्टेप एनटीपीसी ने लिए हैं। स्टेप्स जो आ, उनके द्वारा लिए गए हैं वो कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ डाला है। फर्स्ट पॉइंट या स्टेप ये है, optimum utilization of equipment by using latest technologies and upgrading the existing ones. यहाँ पर आप देखो कि ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन जो होता है इक्विपमेंट का वो यूज़ किया जा रहा है लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के थ्रू, और दैट मीन अधिक से अधिक कैसे अच्छी से अच्छी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए जिससे कि कम से कम ऐसे डिस्ट्रक्टिव चीज़, ऐसे हानिकारक चीज़ जो है वो बाहर आए। और कई बार पुराने जो हैं एग्जिस्टिंग जो टेक्नोलॉजी हैं जो पहले से यूज़ हो रहे हैं एग्जिस्टिंग वंस, उनको क्या किया जा रहा है, अपग्रेड किया जा रहा है, अच्छी लाई जा रही है जिससे कि इस तरह के हानिकारक चीज़ कम से कम प्रोड्यूस हो। Next, waste generation has been minimized. दूसरी कोशिश क्या की जाती है कि कम से कम वेस्ट निकले, वेस्ट ना निकले ऐसा तो नहीं हो सकता, लेकिन हाँ ये ज़रूर कोशिश की जाती है कि वेस्ट जो है वो मिनिमम हो। एंड uh, कैसे मिनिमम होगा, तो मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ एशेस। ध्यान से आप देख लो कि पहला कोशिश क्या है कि वेस्ट जनरेशन कम से कम हो और साथ-साथ वो वेस्ट जनरेशन कम से कम कैसे होगा, तो अधिकतम यूज़ करके मैक्सिमम मैक्सिमम यूटिलाइज करके जो एशेस निकलते हैं, जो राख निकलते हैं, उनका बहुत सारी चीज़ों में यूज़ किया जाने लगा है, जिसकी वजह से वो एशेस जो है इन्वायरमेंट में जाता ही नहीं है, जिससे वो इन्वायरमेंट के प्लांट्स और एनिमल्स को डैमेज नहीं करता या कम करता है। ये नहीं कह सकते कि एकदम नहीं जाता, लेकिन हाँ वो उसे बहुत हद तक मिनिमाइज़ किया गया है।
Your next point, question number, uh, sorry, point number 3, that is environmental pollution has been reduced by measures like ashes pond management, यानी कौन-कौन से वो मैनेजमेंट किए गए हैं, तो यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे है जैसे ashes pond management, that mean ash को एक जगह जमा करना, फिर उसका इस्तेमाल के लिए कहीं-कहीं भेजना और किया जाना। उसके बाद ash water recycling, that mean ash, अ, जो है वो निकलता है तो उसके साथ थोड़ी वाटर भी होती है, तो उनको that mean, अ, पानी से, पानी के साथ मिला हुआ जो एशेस होते हैं उनको फिर से रिसाइकल किया जाना और फिर से उनको इस्तेमाल किया जाना, और या फिर तभी उसको, अ, जो है एनवायरनमेंट में छोड़ा जाना जिससे कि वो नुकसान कम से कम करे। और साथ-साथ लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट, जो लिक्विड वेस्ट निकलता है उसको भी मैनेज किया जा रहा है। Your next point is green belt have been provided for ecological balance. जो ग्रीन बेल्ट्स हैं वो प्रोवाइड किया जा रहा है इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए। Your next question, all the power stations have ecological monitoring, review and online databases. तो जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हो ना वो, अ, पावर स्टेशंस, that mean, अ, इंडिया में जितने भी पावर स्टेशंस हैं एनटीपीसी से रिलेटेड, तो वो, अ, जो है वहाँ जो है इकोलॉजी को मॉनिटर करने के लिए, अ, बहुत से सिस्टम को शुरू किया गया है, लगाया गया। That mean एक काम तो है कि भाई, अ, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी को डेवलप करें, वहीं दूसरी तरफ जितने भी पावर प्लांट हैं वो सारे स्टेशंस पर इकोलॉजी को कैसे डैमेज कर रहा है या इकोलॉजी कितना बैलेंस है, इकोलॉजी में कितना प्रभाव पड़ रहा है, that mean हमारे आसपास के एनवायरनमेंट को वो किस तरीके से प्रभावित कर रहा है, उनको मॉनिटर करने के लिए भी एक मैनेजमेंट कमेटी बनाई गई है। और उन पर रिव्यू होता रहता है कि भाई पिछले बार ये डैमेज इतना हुआ था, इस बार उससे और कम हुआ है, या फिर इस बार थोड़ा बढ़ा है तो क्यों बढ़ा है, फिर उसको कैसे मैनेज करेंगे। तो वो सारे इकोलॉ इसीलिए यहाँ डाला गया है कि इकोलॉजिकल ये जो मैनेजमेंट होता है या इकोलॉजी को जो मॉनिटर करने की बात होती है वो की जा रही है और उसका बार-बार रिव्यू भी किया जाता है। एंड इसको, इसका जो है डेटाबेस है वो ऑनलाइन है, ऐसा नहीं कि एनटीपीसी के किसी एक प्लांट में ये प्रॉब्लम है और दूसरा प्लांट में, अ, कैसा प्रॉब्लम है या वहाँ पर ठीक स्थिति है तो उसको भी मॉनिटर, यानी हर प्लांट जो है वो हर जगह के इकोलॉजिकल बैलेंस को चेक कर सकता है क्योंकि वो ऑनलाइन डेटाबेस अवेलेबल है। Your next question, that is question number 20, how do industries pollute the environment? ये क्वेश्चन जो है 2012 में आया हुआ है और आप देख लो इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको बहुत सारी चीज़ देना चाहती हूँ क्योंकि आपकी, अ, बुक में जब आपने पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे पॉल्यूशंस के बारे में बात की गई है। तो जितने सारे पॉल्यूशन के बारे में बात की गई है वो मैं बस इस क्वेश्चन के थ्रू दे रही हूँ। जैसे कि आपको पता ही है क्वेश्चन एंड टॉपिक एक साथ ही मैं ले रही हूँ। तो यहाँ पर आप, अ, टॉपिक को एक आंसर के फॉर्मेट में देखने जा रहे हो।
अब देखना शुरू करो। ये है इंडस्ट्रीज़ जो है पॉल्यूट करती है हमारे एनवायरनमेंट को इस तरीके से through these kind of pollutions. तो पहला पॉल्यूशन क्या है? पहला है एयर पॉल्यूशन। हवा के द्वारा जो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट किया जा रहा है। It happens due to the high proportion of poisonous gases in the air. तो एनवायरनमेंट में बहुत सी पॉइजनस गैसेस जो हैं वो निकल रही हैं, इंडस्ट्रीज़ जो है वो इन चीज़ों को छोड़ती ही हैं। और इस तरीके से कौन-कौन सी वो हैं, तो कार्बन मोनोऑक्साइड स्पेशली जो है बहुत हार्मफुल है एनवायरनमेंट के लिए। It affects human, animals, plant and atmosphere as a whole too. हम कह सकते हैं पूरी तरीके से ये जो है प्रभावित करता ही है, चाहे वो इंसान हो, एनिमल्स हो, प्लांट हो या फिर हमारे एटमॉस्फेयर की हम बात करें। नेक्स्ट कहता है वाटर पॉल्यूशन, यानी ये भी पॉल्यूशन का एक प्रकार है जिसके थ्रू जो है एनवायरनमेंट पॉल्यूट होता है। आप देख रहे हो यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट भी जनरेट कर दिए क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चंस अगर से अलग-अलग पूछा जाए, जैसे एक साथ पूछा जाता है तो ये बड़े क्वेश्चन के तौर पे होगा, लेकिन कई बार क्वेश्चन को एक साथ ना पूछा जाकर ये अलग-अलग टॉपिक में पूछा जा सकता है कि वाटर पॉल्यूशन क्या है, या फिर ये किस तरीके से हार्मफुल है, या फिर ये कैसे नुकसान पहुंचाता है एनवायरनमेंट को। तो वो आप कुछ इस तरह से देखो। वाटर पॉल्यूशन है क्या? Organic and inorganic industrial waste and effluent that are dumped into water bodies causes water pollution. तो जितने भी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इंडस्ट्रियल वेस्ट हैं या फिर वो इस तरह के जो लिक्विड वेस्ट हैं वो जो है डंप किए जाते हैं वाटर बॉडीज़ में। जो भी हमारे पॉन्ड हैं, लेक हैं, वहाँ पे अगर डंप कर दिए जाते हैं तो जिसकी यानी फेंक दिए जाते हैं, तो उससे वहाँ पे जो रहने वाले पॉन्ड में रहने वाले या रिवर में या जहाँ भी इसे डंप किया जाता है रहने वाले वाटर प्लांट जो होते हैं या एनिमल्स जो होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो ये बहुत ही नुकसानदायक चीज़ है। नेक्स्ट है some main factories that causes it. कौन कौन सी वो फैक्ट्रीज हैं जो वाटर को पॉल्यूट करने का काम करती हैं? दैट मीन उनके यहाँ वैसा वेस्ट निकलता है जो वो डायरेक्ट कहाँ ड्रेन कर देते हैं, ऐसे वाटर बॉडीज़ में ड्रेन कर देते हैं। तो वो है paper industry, chemical industry, textile industry. ये वो इंडस्ट्रीज़ हैं जो बहुत ज़्यादा जो है लिक्विड वेस्ट क्रिएट करती हैं या फिर क्रिएट होता है और उसको बिना ही रिसाइकल किए अगर ये डंप कर देते हैं, डाल देते हैं, ड्रेन कर देते हैं ऐसे वाटर बॉडीज़ में, तो वाटर पॉल्यूट हो जाता है। और जैसे क्या है पेपर इंडस्ट्री, केमिकल इंडस्ट्री, क्योंकि ऑब्वियसली ये वो इंडस्ट्रीज़ है जो बहुत सारे केमिकल का लिक्विड फॉर्म में इस्तेमाल करती है और फिर उस वो वेस्ट हो जाता है उनका, तो वो उन्हें कहीं ना कहीं जो है फेंकना होता है, तो वो अगर डंप कर देती है। हालांकि अभी बहुत से रूल्स बन गए हैं, कोई भी कंपनी ऐसे कहीं डंप नहीं कर सकती, अगर वो पकड़ी जाती है तो गवर्नमेंट उसके खिलाफ एक्शन लेती है। कुछ ऐसी कंपनियाँ भी रही हैं जो बड़े बड़े एरियाज़ जो है मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं तो वहाँ पर उन कंपनियों कंपनियों पर जो है बिल्कुल चार्जेस लगाए गए हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे एफर्ट किए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मैं बता रही हूँ कि कौन से ऐसे वो प्रॉब्लम है जिसके थ्रू ये क्रिएट होता है। नेक्स्ट है harmful substances include dyes, acids, fly ashes etcetera. इनमें हार्मफुल सब्सटेंसेस होते हैं, चाहे वो डाइज हो सकता है, एसिड्स हो सकते हैं या फिर कुछ फ्लाई एशेस होते हैं। जैसे आप देखते हो ना कि केमिकल इंडस्ट्री भी इन चीज़ों का इस्तेमाल करती है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री कलरिंग के लिए बहुत सारे डाइज का इस्तेमाल करती है अलग अलग किस्म के कलर के के लिए। और ऐसा मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ क्लासरूम में कि जब भी ये इन चीज़ों को कलर किया जाता है, स्पेशली जैसे अब तो ये अप्रोच लिया जा रहा है कि पहले लाइट कलर के कपड़े को कलर किया जाए, दैट मीन लाइट कलर के केमिकल को मिलाया जाए, देन उससे जो निकलता है वेस्ट, दैट मीन वो जो लिक्विड बच जाता है उसमें कोई डार्क कलर जो है वो केमिकल डाला जाए, कलर केमिकल, जिससे कि फिर दूसरा टेक्सटाइल, दूसरा कपड़ा जो है वो डार्क कलर में हो। क्योंकि डार्क कलर वाले लिक्विड में किसी लाइट कलर के लिक्विड को मिलाकर कपड़े को लाइट कलर का नहीं किया जा सकता। तो ये बहुत सारे अप्रोच किए जा रहे हैं। तो ये लेकिन जहाँ नहीं किए जाते हैं तो वहाँ पर वो लोग वाटर को डायरेक्टली अगर ड्रेन कर देते हैं वाटर बॉडीज़ में, तो वहाँ ये सारे नुकसान होते हैं। ये नेक्स्ट पॉइंट दैट मीन कौन से वो पॉल्यूशन है जो इन्वायरमेंट को लॉस कर रहे हैं या नुकसान पहुंचाते हैं, that is thermal pollution. Thermal pollution के बारे में अभी हम लोगों ने बात की, एनटीपीसी भी थर्मल पावर पावर प्लांट है, तो वहाँ भी आपने देखा कि वो लोग बहुत बड़ी बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि उनके ऐश, स्पेशली उनके जो एशेस होते हैं, राख होते हैं, उनको वो मैनेज करते हैं, उनसे बहुत सारी चीज़ बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ों में वो मिक्स कर दिया जाता है, जिससे कई नई चीज़ जो है मैन्युफैक्चर हो जाती है। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं कह सकती कि वो कुछ भी नहीं जनरेट करती है। तो वो वैसे जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो क्या जनरेट करती हैं, तो वो थर्मल पॉल्यूशन जनरेट करती हैं। It happens when hot water is release, ध्यान से आप देखना, is release into river and pond without cooling. Rivers या फिर पॉन्ड्स में अगर इस तरह के चीज़ों को डाल दिया जाता है, हॉट वाटर को बिना उसको रिसाइकल किए, दैट मीन उसको पहले तो ठंडा आप करें, उसमें कुछ ऐसे चीज़ हैं तो उसको फिर से रिसाइकल कीजिए कि भाई उसमें वैसे कोई केमिकल चीज़ ना हो जो कि नुकसान करे। तो वैसी चीज़ जो है वो अगर वाटर बॉडीज़ में डाल दी जाती हैं गर्म, मान लो कि वो सब ठीक ही हो, रिसाइकल किया ही गया हो, लेकिन फिर भी उसे अगर आपने हॉट ही है अभी वो आपने डाल दिया किसी वाटर बॉडी में, तो वहाँ पे जो छोटे मोटे एनिमल्स होते हैं, वाटर एनिमल्स या छोटे छोटे प्लांट होते हैं, वो तो मर जाएंगे ना। तो इसलिए इनको नहीं डालना चाहिए। दैट मीन ये चीज़ अगर डाल दिए जाते हैं तो ये थर्मल पॉल्यूशन का एग्जाम्पल है। It adversely affected the aquatic life. Aquatic life केवल मैंने यहाँ डाल के छोड़ दिया, एक्वेटिक लाइफ में दोनों हैं, प्लांट एंड एनिमल्स दोनों ही आते हैं।
नेक्स्ट जो है वो लैंड पॉल्यूशन। लैंड पॉल्यूशन क्या है? तो सिंपली आपके लैंड को डिस्ट्रॉय करना, किसी भी मीनिंग में, किसी भी तरह से उसको पॉल्यूट करना। Solid waste materials like glass, packaging जिसको हम नॉन बायोडिग्रेडेबल भी बोल सकते हैं, बहुत सी ऐसी मटेरियल्स होती हैं। Reduce reduce the quality of the soil. अगर ऐसा कोई वेस्ट मटेरियल आप सॉइल में डाल देते हैं, कौन कौन से, तो कोई सॉलिड वेस्ट मटेरियल हो जैसे ग्लास है, कुछ पैकेजिंग के मटेरियल्स होते हैं जो डिग्रेड नहीं होते इन्वायरमेंट में, तो वो क्या होते हैं कि वो सिंपली आपके सॉइल के साथ मिलकर सॉइल की क्वालिटी को क्या करते हैं, रिड्यूस कर देते हैं। रेन वाटर भी जो होता है वो भी कैरी करता है केमिकल को अंडरग्राउंड, और फिर वो अंडरग्राउंड वाटर को भी पॉल्यूट करता है। जैसे कि हम लोग बात कर चुके हैं एग्रीकल्चर चैप्टर में भी कि एक्सेसिव फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल भी सॉइल को क्या करता है, डिग्रेड कर देता है। शुरुआती दौर में तो वो बहुत अच्छे रिजल्ट देता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में जब ऐसे केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल किया जाता है एग्रीकल्चरल पर्पज़ से भी, तो सॉइल की फर्टिलिटी धीरे धीरे रिड्यूस होने लगती है। नेक्स्ट कौन सा पॉल्यूशन है? दैट इज़ नॉइज़ पॉल्यूशन. यानी नॉइज़ पॉल्यूशन जो है वो आ, किस तरह से इन्वायरमेंट को डैमेज करता है? तो industrial work, construction processes, machineries, various equipment creates a lots of noise. यानी कोई भी इंडस्ट्री ऐसी जो किसी न किसी तरह का नॉइज़ क्रिएट कर देती है, जिसमें से बहुत सी इंडस्ट्री हो सकती है, जितने भी आप बोल सकते हो, स्टील की इंडस्ट्री हो या फिर ज़्यादातर ऐसी कुछ इंडस्ट्री हैं, कुछ वैसी इंडस्ट्री है जो नॉइज़ क्रिएट नहीं करती, जैसे आईटी इंडस्ट्री डायरेक्टली कोई नॉइज़ क्रिएट नहीं करती, लेकिन हाँ किसी एप्लीकेशन को बनाया जाता है अगर, तो ठीक है आप ईयरफोन के थ्रू उसे सुन रहे हैं तो बार बार अगर आप सुनते भी रहते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं नॉइज़ क्रिएट करता है, तो वो भी नॉइज़ पॉल्यूशन का एग्जाम्पल हो सकता है। नेक्स्ट है it can be causes of irritations and stress. तो ये कौन सी बीमारी क्रिएट करता है? तो आपको इरिटेशन हो सकती है, स्ट्रेस हो सकता है, थकान हो सकता है, मेंटली जो है बहुत पजल आप फील करेंगे, बहुत ज़्यादा आप फ्रेश फील नहीं करेंगे। तो ये सारी चीज़ जो है नॉइज़ पॉल्यूशन के थ्रू आती है। Next, it can also create health problem. ये जो है बहुत सी हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, like increase increase heart rate and blood pressure. ये जो है फिजिकली अगर बोलो जो दिखने वाली प्रॉब्लम में हो सकता है कि आपके प्रेशर को इंक्रीज़ कर दे, हाई ब्लड प्रेशर में कन्वर्ट कर दे, और साथ साथ आपकी हार्ट बीट को भी वो बढ़ा सकता है, जो कि बड़ी प्रॉब्लम है। Your next question, question number twenty one, that is IT से रिलेटेड है, और इनफैक्ट 22 नंबर भी क्वेश्चन आईटी से ही रिलेटेड है। ये आप देखो, What are the role of IT या फिर information technology industry in modern India क्या रोल प्ले करता है मॉडर्न इंडिया में, आज के इंडिया में? या फिर इसी क्वेश्चन को ऐसे पूछा जा सकता है why it is too important क्यों इम्पोर्टेंट है रिगार्डिंग इंडिया क्यों हम इसे इतना इम्पोर्टेंट मानते हैं? तो डियर ये पहले इसे बताने से पहले बहुत बार बताया है कि आईटी के फील्ड में इंडिया आगे है। आ, लेकिन हाँ कितने दिन आगे रहेंगे ये देखने वाली बात है। अब यहाँ पर बहुत हमारे सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट्स हैं, ये इंडस्ट्री हमारे लिए क्यों यूज़फुल है? तो वैसे समझ लो कि ये इंडस्ट्री सॉफ्टवेयर और जो है हार्डवेयर दोनों के फील्ड में काम करती है, लेकिन हमारे यहाँ सॉफ्टवेयर के फील्ड में जो है हम ज़्यादा आगे हैं। इसके अलावा जो है स्पेशली ये इंडस्ट्री एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, स्पेशली फीमेल इसमें बहुत सारी हैं, दैट मीन थर्टी परसेंट जो है इस इंडस्ट्री में फ़ीमेल जो है वो एम्प्लॉयड हैं। फिर फॉरेन मनी को भी ये अट्रैक्ट करता है, क्यों क्योंकि विदेश में हमारे सॉफ्टवेयर की डिमांड है तो इससे फॉरेन मनी भी अट्रैक्ट होता है। तो ये बहुत सारी चीज़ के लिए यूज़फुल है। सो, आप देखना शुरू करो। यहाँ पहले तो मैंने बता दिया है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है क्या। आप देखो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है वो इंडस्ट्री या फिर आईटी इंडस्ट्री की बात हम करें तो as it is popularly known as specialist in research and development R and D भी आप इसे बोल सकते हो मैन्युफैक्चर्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। तो ये जो है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को रिसर्च एंड डेवलपमेंट से रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को डेवलप करता है और इसमें hardware as well as software दोनों ही आते हैं, तो दोनों को ही ये डेवलप करता है। अब बात आती है कि वो कौन सा रोल प्ले करता है, जैसे कि मैंने क्वेश्चन में ही दिया, बट ऐसे ही मैंने क्वेश्चन में तो इतना ही दिया है कि कौन सा रोल प्ले करता है, उसके लिए तो यहीं से आंसर होगा। लेकिन हाँ, मैंने थोड़ा सा डाल दिया है कि ये करता क्या है, तो ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट करता है दोनों ही फील्ड में, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के फील्ड में ये इसका काम होता है। अब इंडिया के रिगार्डिंग इसका क्या प्रभाव पड़ता है, तो कौन सा रोल प्ले करता है इंडिया के रिगार्डिंग, वो देखो आप। सबसे पहला पॉइंट है major impact of industry in India has been on employment generation. बहुत बड़ा प्रभाव इसका पड़ा है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के ऊपर, क्योंकि ये बहुत से एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर रहा होता है। और स्पेशली आपने ये नोटिस तो किया ही है कि इंडिया में आईटी का योगदान बहुत बड़े लेवल पर है। स्पेशली जितनी भी इंडस्ट्री है, हालांकि ये इंडस्ट्री बहुत नई है, ये पुरानी नहीं है। इनफैक्ट अगर मैं civics की बात थोड़ी याद कराऊं तो मैंने आपको इसमें जैसे लिस्ट के बारे में बात की है, तो शुरुआती दौर में जो स्टेट लिस्ट और यूनियन लिस्ट बना था उसमें आईटी का नामो निशान भी नहीं था। लेकिन बाद में ये जब चीज़ इंडिया में आया नाइन्टीज़ के दौर में, तो उसके बाद एक नया लिस्ट ही बना दिया गया, that is residuary list. Civics में आपने ये पढ़ा है, ओके। तो इसको जो है अलग से एक लिस्ट बनाकर इसमें डाल दिया गया और इसका भी अधिकार जो है यूनियन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर यूनियन के ऊपर ही डाला गया है। तो इस तरीके से आगे आप चलें। नेक्स्ट पॉइंट इसका क्या कहता है? थर्टी परसेंट जो है वो इसमें एम्प्लॉयमेंट जो दैट मीन इसमें जितने लोग एम्प्लॉयड हैं उसमें से थर्टी परसेंट जो है वो फीमेल ही हैं। Employed in the sector are women, यानी महिलाएँ जो हैं वो आ, हर सौ में जो है थर्टी जो है उसमें फीमेल्स हैं इस फील्ड में, जो कि बहुत अच्छा है। फीमेल के लिए एम्प्लॉयमेंट भी इस इंडस्ट्री में जनरेट हो रहा है। Next, this industry has been a major foreign exchange earner. ये इंडस्ट्री इस मायने में भी बहुत यूज़फुल है क्योंकि ये विदेशी पैसे को अट्रैक्ट करता है, अर्न करता है, क्योंकि हमारे चीज़ की डिमांड है, हमारे द्वारा बनाए गए सॉफ्टवेयर की डिमांड है दुनिया में। और ये जो है आ, आ, पिछले कुछ सालों की बात हम लोग कर रहे हैं यहाँ पर कि इससे बहुत ज़्यादा हम फॉरेन एक्सचेंज जो है ले रहे हैं, फॉरेन मनी को अपने यहाँ अट्रैक्ट कर ले रहे हैं। अब ये जो ब्रैकेट में मैंने दिया है ना, ये आ, उस बात के आंसर के लिए कि क्यों क्यों आज इतना बढ़ रहा है, कि अगर ये क्वेश्चन, हालाँकि सिर्फ ये क्यों क्या इंडिया के रिगार्डिंग रोल है तो इतना ही काफ़ी है, लेकिन अगर कई बार अलग से क्वेश्चन आ जाए तो मैं इसके लिए अलग से जनरेट नहीं कर रही हूँ। यहाँ पर जो ब्रैकेट में मैंने आपको दिया है ना, ये आपके क्यों के जवाब के लिए ही मैंने यहाँ डाल दिया है कि क्यों आखिर ये जो है इंडस्ट्री, आईटी इंडस्ट्री जो है फॉरेन मनी एक्सचेंज करने में कामयाब हो जा रही है, because of its growing business process outsourcing. आज के टाइम पे जो है बीपीओ का बहुत प्रचलन है और हमारे यहाँ बहुत सी जितनी भी आईटी इंडस्ट्री है वो किसी न किसी फॉर्म में बीपीओ को चला रही हैं। तो इस तरीके से बीपीओ के चलते business processing out sorry business processes outsourcing की वजह से ये इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा डिमांड में है। uh, तो इस तरीके से ये हमारे लिए बहुत यूज़फुल है। वो आपने सुना है ना कस्टमर केयर, ये आप ये वर्ड आपने सुना होगा ना, कस्टमर केयर के पास फ़ोन करना है, बात करना, दैट मीन आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम है या किसी भी तरह की चीज़ है, तो इसके लिए जो कस्टमर केयर वाली बात आप करते हैं ना, बहुत से चैनल्स चल रहे हैं शॉपिंग वाले, तो वो भी लोग उनसे भी उन आ, उनसे भी आपको कुछ मंगवाना है तो बात जब होती है तो आपकी कहाँ बात होती है, तो कस्टमर केयर यूनिट पे ही बात होती है। तो ये बहुत बड़ा फील्ड आईटी का जो है वो हमारे देश के हिस्से में आता है। Your next point, that is the IT industry has provided India a special position in the industrial world. ये जो आईटी है उसने हमें पूरी दुनिया में जो इंडस्ट्रियल वर्ल्ड है वहाँ पर जगह बनाने का मौका दे दिया। दैट मीन हम इसकी वजह से पूरी दुनिया के इंडस्ट्रियल वर्ल्ड में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो गए हैं।
Your next point, it provides high data communication facility to software expert. और आईटी की वजह से ही जो है डेटा का कम्युनिकेशन फैसिलिटी जो है वो बहुत हाई लेवल का है। जितने भी हमारे सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट रहे थे वो हाई लेवल का वर्क कर रहे थे। और इनफैक्ट अभी ये लॉकडाउन का पीरियड इनफैक्ट अनलॉक जो है वो शुरू हो चुका है, लेकिन फिर भी अभी भी स्कूल्स ओपन नहीं हुए हैं, जिसकी वजह से हम जैसे टीचर्स को आपके लिए ऐसे वीडियोस बनाने पड़ रहे हैं। सो, तो ये भी कहीं ना कहीं आईटी का ही एग्जाम्पल है। और आप भी कितना ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके हो <laughs> मोबाइल के थ्रू, कंप्यूटर के थ्रू इन चीज़ों का इस्तेमाल करने में, तो ये आईटी ही है। Your next question and uh, last question of this video is, how many software technological park in India? तो ऑब्वियस है ये क्वेश्चन किसी भी कीमत पर अगर आता है तो वो वन मार्क्स का ही आता है, इतना ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं थी मुझे, सिर्फ 18 सॉफ्टवेयर सेंटर्स ही बताना था मुझे, या टेक्नोलॉजिकल पार्क है इंडिया में सिर्फ 18 पार्क, दैट मीन बड़े लेवल पे, ऐसा नहीं कह रही हूँ कि सिर्फ 18 ही हैं, ओके, ये आप ध्यान रखना। लेकिन ये क्वेश्चन ही है आपका कि कितने मेजर हैं या फिर कितने इम्पॉर्टेंट टेक्नोलॉजिकल पार्क हैं इंडिया में, तो वो हैं 18, और वो कहाँ कहाँ लोकेटेड हैं, तो बैंगलोर में ऐसा नहीं कि एक ही है, कई सारे हैं, ठीक है। ये सिर्फ वो लोकेशन मैं यहाँ दे रही हूँ, 18 लोकेशंस, ओके। तो बेंगलुरु तो हम जानते ही हैं, हब के तौर पे जाना जाता है, इनफैक्ट साउथ में इसके हब ही हैं। तो आप देख लो बेंगलुरु, बेंगलुरु, हैदराबाद, मैसूर, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, विशाखापट्टनम, श्रीनगर, मोहाली, नोएडा, जयपुर, गांधीनगर, इंदौर, मुंबई, पुणे, कोलकाता, भुवनेश्वर and Guwahati too. That's it, आज के वीडियो में बस इतना ही। इसके बाद मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। चलो होपफुली आप लोग पढ़ रहे हो, पढ़ना ज़रूरी है। <laughs> चलो bye, have a nice day, take care dear.